हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल Neeraj Tiwari. दोस्तों आज इस वीडियो में हम galta loha का summary पढ़ेंगे। दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर अभी तक आप लोगों अभी तक आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जैसे ही मैं कोई नई लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कहानी के शुरुआत में मोहन अपने खेतों के किनारे उग आई कांटेदार झाड़ियों को साफ करने के उद्देश्य से निकलता है। उसके पिता पंडित वंशीधर पुरोहिताई का काम कर परिवार का पेट भरते थे। पुरोहिताई यानी जो पूजा पाठ का काम कराता हो, यानी कि पंडित। लेकिन अब वो इतने वृद्ध हो चुके थे कि उनके बूते का कोई काम नहीं था। मोहन ने अपने पिता का भार हल्का करने के लिए खेती का काम संभाल लिया। रास्ते में वह अपने हंसुए की धार तेज कराने शिल्पकार टोले की तरफ मुड़ गया। हंसुए यानी औजार, जिससे जंगली घास वगैरह काटी जाती हो। वह वहीं वह अपने बचपन के मित्र धनराम से उसके दुकान में मिला। दोनों ने एक साथ पढ़ाई की थी। जहां मोहन पढ़ने में तेज था, वहीं धन वहीं धनराम थोड़ा मंदबुद्धि था। मास्टर त्रिलोक सिंह मोहन को मास्टर त्रिलोक सिंह मोहन को बहुत पसंद करते थे, क्योंकि वह एक मेधावी छात्र था। इसके विपरीत धनराम को पाठ याद न कर पाने के कारण हमेशा मार पड़ती थी। जाति का लोहार होने के कारण उसे मास्टर के व्यंगों का सामना करना पड़ता था। इन सब के बावजूद धनराम ने मोहन को कभी अपना प्रतिद्वंदी नहीं समझा। प्रतिद्वंदी यानी कॉम्पिटिटर। अपने पिता से उसने लोहारगिरी का काम सीखा था और उनके गुजरने के बाद यही व्यवसाय अपना लिया। चूँकि मोहन पढ़ने में तेज था, इसलिए उसके पिता ने उसकी आगे आगे की पढ़ाई के लिए शहर भेज दिया। वहाँ उसके साथ नौकरों जैसा व्यवहार किया जाता था। उसकी पढ़ाई बीच में ही रुक गई। काम की तलाश में उसने कई कार्यालयों तथा फैक्ट्रियों के चक्कर लगाए, लेकिन उसे सफलता नहीं मिली। उसके पिता पंडित वंशीधर को बहुत आशा थी कि शहर से वह बड़ा आदमी बनकर लौटेगा, लेकिन मोहन की किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। गांव वापस आने के बाद उसने खेती का काम संभाल लिया। वहीं वो अपने मित्र धनराम के दुकान में जब उसे लोहा मोड़ते हुए गौर गौर से देखा तो उसकी आंखों में एक चमक सी थी। धनराम के ऐसा न कर पाने पर वह बड़ी फुर्ती और आत्मविश्वास के साथ लोहे को मोड़ने में सफल हो गया। इस प्रकार कहानी के अंत में मोहन जातिगत पारंपरिक व्यवसाय के सोच से मुक्त होकर अपने कारीगरी और कार्य कौशल को सबके समक्ष प्रस्तुत करता है। तो दोस्तों, यह थी आज की summary video. अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और दोस्तों मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends, जय हिंद, वंदे मातरम।